आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी मुंबई की बहुत ही फेमस चटनी की रेसिपी। ये मूंगफली और लहसुन और हरी मिर्च से बनता है। इसे महाराष्ट्र में ठेचा के नाम से जाना जाता है। बनाना बहुत ही आसान है, तो आप सभी चटनी की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। हेलो दोस्तों, मैं हूं सरोज, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Saroj Ka Kitchen में। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम मूंगफली को भूनेंगे। तो हमने गैस पे पैन रखा है, पैन को अच्छे से गर्म होने देंगे। इसमें डालेंगे हम मूंगफली। मैंने यहाँ पे आधा कप मूंगफली लिया है, अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे हम भुनेंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं। आप बीच में फ्लेम को लो कर दीजिए, पर हाई फ्लेम बिल्कुल ना कीजिए। ये देखिए मूंगफली का जो कलर है पहले से चेंज हो चुका है। मूंगफली मेरी भुन चुकी है। गैस को बंद करेंगे। इसे एक बड़े बर्तन में रखेंगे ताकि जल्दी से मूंगफली जो है ठंडा हो जाए। जैसे हमारी मूंगफली ठंडा हो जाएगी, इसके हम क्या करेंगे, सारे छिलके निकाल लेंगे। ठंडा होने के बाद बहुत ही आसानी से छिलके जो है निकल जाएंगे हाथों से मसलने से। इस तरह से सारे मूंगफली को ऐसे ही साफ़ करेंगे। ये देखिए मैंने सारे मूंगफली को साफ़ कर दिया है। अब इसे हम छान के निकाल लेंगे, छिलके को अलग और मूंगफली को अलग। इसी तरह सारे मूंगफली को हम छान के निकाल लेंगे। ये देखिए मैंने सारे मूंगफली को छान के निकाल लिया है। हमारी मूंगफली तैयार हो चुकी है। अब हम यहाँ पर लेंगे हरी मिर्च और लहसुन। हरी मिर्च मैंने पहले से धो करके साफ़ कर लिया है। अब इसे हम थोड़े छोटे छोटे पीसेस में कट करेंगे, जिससे हमें चटनी बनाने में थोड़ी आसानी होगी। लहसुन को मैंने पहले ही छील के रख लिया था। हरी मिर्च को पहले ही धो के साफ़ कर ले। ये देखिए मैं हरी मिर्च को निकाल दिया, एक प्लेट में रखेंगे इसे। लहसुन भी ले लेंगे। अब चलिए चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ मैंने गैस पे फिर से पैन रखा है। उसमें हम डालेंगे एक चम्मच ऑयल। जैसे हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा, इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा। जीरा को अच्छे से हम चटकने देंगे। जीरा को चटकने के बाद इसमें डालेंगे हम लहसुन। लहसुन को ऐसे ही पहले भूनेंगे पंद्रह से बीस सेकंड के लिए लो फ्लेम पे। जैसे लहसुन भुन जाएगा, यहीं पे हम डाल देंगे अपना हरी मिर्च और दोनों को साथ में लो टू मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे, चलाते हुए लगातार। ये देखिए हमारी हरी मिर्च और लहसुन जो थोड़े से भून चुके हैं। तो ये भी डाल देंगे अपना हम भुना हुआ मूंगफली और दोनों के साथ में हम भुनेंगे। तो यहीं पर ऐड करेंगे हम स्वाद के अनुसार नमक। यहाँ पर नमक डाल दिया है, मिला लेंगे और एक से डेढ़ मिनट से और भूनेंगे हम, उसे ज़्यादा में नहीं भूनना है। तो ये देखिए मैंने अच्छे से भून लिया है। हमारे यहाँ पर जो है तैयार हो चुका है चटनी के लिए लहसुन और मूंगफली और हरी मिर्च। तो इसे प्लेट में रखेंगे ठंडा होने के लिए।
तो जैसे ये ठंडा हो जाएगा इसको हम चटनी बनाएंगे। तो ये देखिए हमारा हरी मिर्च जो है ठंडा हो चुका है। इसे हम अब एक खलबट्टे में कूटेंगे। आप इसे ग्राइंडिंग जार में ग्राइंड भी कर सकते हैं, पर इसे दरदरा ग्राइंड करें। ये चटनी जो है दरदरा ज़्यादा अच्छा लगता है हमें, इसे बारीक नहीं करना है। ये खलबट्टे में ज़्यादा अच्छा बनता है चटनी, इसलिए मैं खलबट्टे में ही बनाऊंगी। तो इसी तरह हम इसे कूट लेंगे। ये देखिए मैंने अच्छे से कूट लिया है। हमारे यहाँ पर जो चटनी है बनके तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं देखने में कितना अच्छा लग रहा है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता है, यकीन मानिए। ऐसे ही हम बाकी चटनी को भी बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने तीखी वाली मिर्च ली है, आप चाहें तो यहाँ पे सादा मिर्च भी ले सकते हैं जो कम तीखी होती है, वो भी आपको मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाएगी। ये देखिए मैंने दूसरी बार भी कूट लिया है, हमारी चटनी तैयार हो चुकी है। इसे निकाल लेंगे। ये चटनी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, रोटी और पराठे के साथ और भी अच्छा लगता है। आप इसे स्टोर कर सकते हैं एक हफ्ते के लिए। अगर आप कहीं घूमने जा रहे हैं, पिकनिक पे जा रहे हैं, तब इसे लेके जा सकते हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और आप इसे स्टोर करके एक हफ्ते तक खा सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। हमारे यहाँ पर चटनी बनके तैयार है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे मैंने रोटी के साथ सर्व किया है। रात की बची हुई रोटी थी, इसे मैंने घी लगाया है। हमारी बहुत ही टेस्टी चटनी बनके तैयार है। आप इसे एंजॉय कीजिए रोटी के साथ या पराठे के साथ, खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। और ट्राई करने के बाद अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में घंटे का बटन दबाते जाए ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आए सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो दोस्तों अगर आपको कोई भी ऐसी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं कोशिश करूँगी शेयर करने के लिए। तो मिलती हूँ फिर से एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।